नमस्कार, आप देख रहे हैं The Followup. इस वक्त हम ranchi के डॉक्टर रामदयाल मुंडा जनजातीय शोध संस्थान में मौजूद हैं। यहाँ पर एक पुस्तक मेले का आयोजन किया गया है या पुस्तक प्रदर्शनी कह लें। ऐसे दौर में जब डिजिटल क्रांति कहते हैं और लोगों का किताबों से ध्यान हटने लगा है, लोग पढ़ना इतना पसंद नहीं करने लगे हैं, अधिकांश समय लोगों का डिजिटल गैजेट्स के साथ बीतता है, वैसे में भी पुस्तकों का महत्व कम नहीं हुआ है। और कहते हैं कि पुस्तकें जो हैं आपकी सबसे सच्ची साथी होती हैं और आपको सही दिशा की ओर ले जाती है, आपको तनाव रहित बनाए रखती है। तो हम आपको इस वक्त जो पुस्तक प्रदर्शनी है वहाँ पर ले आए हैं। आप स्क्रीन के माध्यम से देखेंगे कि यहाँ पर आपको हर तरह की किताबें जो हैं मिलेंगी, चाहे वो इतिहास से संबंधित हो, दर्शन से संबंधित हो, जनजातीय मामलों से संबंधित हो। तो हम एक एक कर अलग-अलग स्टॉल्स में जाएंगे, वहाँ पर जो उनके स्टॉल के ऑनर्स हैं उनसे बातचीत करेंगे और उनके ज़रिए बताने की कोशिश करेंगे कि किस तरह की किताबें यहाँ पर पाठकों को मिल सकेंगी और किस कितने समय तक आ सकते हैं। सर, पहले तो आप नाम बता दीजिए अपना।
जी, मेरा नाम वेद प्रकाश है।
वेद प्रकाश। तो आ, किस तरह की किताबें आपके स्टॉल में हैं और आ, क्या मतलब जो पाठक आना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं, खरीदना चाहते हैं, उनको क्या मिलेगा यहाँ?
राजकमल प्रकाशन हर पाठक वर्ग को ध्यान में रख के अपनी किताबें प्रकाशित करता है। आपको हमारे यहाँ साहित्य, दर्शन, समाजशास्त्र, इतिहास, दर्शन शास्त्र, हर तरह की किताबें मिलेंगी। हर पाठक वर्ग के लिए हमारे पास है। और राजकमल हिंदी साहित्य के श्रेष्ठ लेखक और कवि जो हैं वो हमारे साथ जुड़े हुए हैं, तो उनकी सारी रचनाएं एटलीस्ट हमारे यहाँ आपको मिल जाएंगी। यदि इवन जो jharkhand के आदिवासी साहित्य है, आदिवासी विमर्श, उस पर भी बहुत सारी किताबें हैं। यहाँ के जो लेखकों की किताबें हैं हमारे पास।
जो पुस्तक प्रदर्शनी का आयोजन है वो कब से शुरू हुआ और कब इसकी अंतिम अवधि क्या है?
सर, ये तेईस तारीख से शुरू हुआ था, ट्वेंटी थर्ड ऑफ मार्च, और ये आज इसकी अंतिम अवधि है सर। जी।
किस तरह की किताबें हैं, कुछ जो नई किताबें, जो नई कहानियाँ आप लोग लेकर आए हैं उसके बारे में बताना चाहें इशारे के जरिए।
जी जी हाँ, ये सब ये, ये इस तरफ जो किताबें लगी हैं मोस्ट प्रोबेबली नई किताबें ही हैं सारी। तो इसमें सब तरह की कविताएं भी हैं, कहानियाँ भी हैं, उपन्यास भी हैं, विमर्श भी है, आलोचना भी है, सब तरह की। इसमें बेसिकली ये स्टफ़ है जो रिसर्च लोग करते हैं उन लोगों के लिए ज़्यादा है, उपयोगी है। हिंदी साहित्य में जिनकी रुचि है उनके लिए ज़्यादा ज़रूरी स्टफ़ इसमें उपलब्ध है।
चलिए, thank you. तो इन्होंने बताया कि जो पुस्तक प्रदर्शनी का आयोजन है वो तेईस मार्च से किया गया था, आज आखिरी दिन है, तो अभी भी पाठकों के पास ये समय है। एक स्टॉल यहाँ पर लगा हुआ है और यहाँ पर देखेंगे तो कई किताबें आपको जनजातीय मामलों से जुड़ी किताबें हैं, जिसमें jharkhand की जो आदिम जनजातियां हैं, संताल हैं और बाकी जो कई शहीद हैं उनके बारे में भी किताबें मिलेंगी। सर, अ, सर आप नाम बता दीजिए अपना।
गगन केरकेट्टा।
आप लोग अ, किसकी अ, किस संस्थान की तरफ से आए हैं और किस तरह की किताबें आपके पास मौजूद?
ये तो हम नहीं बता पाएँगे, वो तो अफसर लोग बता पाएँगे, हम लोग छोटे कर्मचारी हैं।
किताबें किस किस तरह की हैं यहाँ पर, कुछ जानकारी है?
बेसिकली ये रामदयाल मुंडा जनजातीय शोध संस्थान का एक यूनिट है, प्रकाशन पब्लिकेशन जहाँ पे होती है, उन्हीं के द्वारा ये सारा पुस्तक तैयार किया गया है। और यहाँ पे जितना jharkhand में 32 ट्राइब्स है और उनसे जुड़ी हुई सभी तरह की किताबें हैं।
तो इसमें मतलब जितने भी आदिवासी शहीद हैं या क्रांतिकारी हैं और उनकी भाषा संस्कृति से संबंधित,
जी बिल्कुल, सभी सभी सभी।
तो ये जनजातीय जो शोध संस्थान है उसका एक यूनिट है और जिसके तहत जो किताबें प्रकाशित होती हैं, आप देखिएगा कि जो पहाड़िया जनजाति है jharkhand में, संताल परगना में ये लोग निवास करते हैं। इसके अलावा संताल जो आदिवासी हैं, संताल परगना के छः जिलों में और कोल्हान में भी जो लोग निवास करते हैं, उनके बारे में, उनकी संस्कृति, उनकी सभ्यता और उनके जो आंदोलनकारी हैं उनसे संबंधित किताबें हैं। हम एक और स्टॉल की तरफ यहाँ पर आएंगे। यहाँ पर भी किताबों का काफ़ी भंडार है और ज़्यादातर चूँकि रामदयाल मुंडा जनजातीय शोध संस्थान में ये प्रदर्शनी लगी है तो अधिकांश जो किताबें हैं, अधिकांश किताबें वो आदिवासी मामलों से जुड़ी हुई हैं। जैसे कि एक किताब यहाँ पर वीर भारत तलवार जो राइटर हैं उनकी किताब है कि jharkhand के आदिवासियों के बीच, तो ये किताब जो है वो तैयार की गई है जो आदिवासी के बीच घूमकर birsa munda, जिन्हें लोग वीर बिरसा या उलगुलान आंदोलन के नाम के जरिए जानते हैं, प्रधानमंत्री जो हैं अपने मन की बात कार्यक्रम में जिक्र कर चुके हैं इनके नाम का, birsa munda से जुड़ी किताबें हैं। इसके अलावा jharkhand के साहित्यों के साहित्यकारों के बारे में भी किताबें हैं। जो लोग यहाँ पर किताब खरीदने, आप किताब खरीदने आए हैं यहाँ पर?
जी सर।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम हलधर है।
आपने किताबें खरीदी हैं?
अभी खरीदे नहीं, जस्ट घुसे हैं तो थोड़ा देख रहे हैं। यस।
किस तरह की किताबें आपको पढ़ना पसंद है?
बस jharkhand का, यहाँ jharkhand शोध संस्थान है तो उसी के आधार पर हम देखना चाहते हैं कि jharkhand में क्या है, यहाँ के साहित्यकार के बारे में जानना चाहते हैं, यहाँ के कवि है, यहाँ के जो उलगुलान हुआ, आंदोलन हुआ, ये सारा चीज़।
आप आ, आप किताबें खरीदने आए हैं या स्टॉल में?
नहीं नहीं, हमारी बुक शॉप है।
आपकी बुक शॉप है। कि किस टाइप की किताबें जो हैं यहाँ पर मिलेंगी पाठकों को?
हर फिक्शन, नॉन फिक्शन, आपका माइथोलॉजिकल और रीजनल और जो सिविल सर्विस की जो पढ़ाई कर रहे हैं वो सब किताबें सारी हमारे यहाँ अवेलेबल है।
जो एक बात कही जा रही है सर, थोड़ा सा आप आगे आ जाइएगा, आप बातचीत कर रहे हैं तो मैं आपके पास आना चाहूँगा कि ऐसे दौर में सर जब डिजिटल क्रांति की बात की जा रही है, लोग अधिकांश समय गैजेट्स के साथ समय बिता रहे हैं, मोबाइल टैब के साथ, तो आप जो पुस्तक प्रदर्शनी लगी, लोगों की, पाठकों की किस तरह की रुचि आपने देखी?
बहुत अच्छा है और दूसरा जो कोरोना काल में घर में लोग बैठ गए तो मोबाइल छोड़ के किताब पे कन्वर्ट हो गए। तो अब है कि किताब पढ़ने का कल्चर थोड़ा बढ़ गया है।
आपका कल्चर बढ़ गया, ठीक है,
मोबाइल पर लोग थे, मोबाइल से लोग परेशान होकर के अब वापस किताब पे, कहा कि इसका एक पलटने का अलग मज़ा है। दूसरा है कि किताब आप पढ़िएगा तो मेमोरी में आएगा, मोबाइल देख के मेमोरी में नहीं आता है, तो इसीलिए किताब का अब कल्चर बढ़ गया है।
किताब कल्चर बढ़ रहा है आपको लगता है, अगर रुचि कम नहीं हुई है लोग?
नहीं नहीं, अभी बहुत अच्छा है।
किस टाइप की, आज तो आखिरी दिन है, किस टाइप की किताबें हैं? और
देखिए, मेरे पास हर वैरायटी का मिल जाता है, बच्चा लोग के लिए भी है, रीजनल भी है, फिक्सन है, नॉन फिक्सन है, जनरल नॉलेज टाइप का भी है, और यहाँ छोटनागपुर से रिलेटेड जितना भी भाषा उषा का होता है सब है मेरे पास।
थैंक यू सर. आप नंबर नाम बता दीजिए।
प्रदीप कुमार बर्मन, ज्ञानदीप मेरा दुकान का नाम है।
तो ये प्रदीप कुमार हैं जो लगातार यहाँ पर स्टॉल लगाते आ रहे हैं तेईस मार्च से ही। इनका कहना है कि इनके पास सभी तरह की किताबें हैं जिसमें जनजातीय शोध से जुड़ी भी किताबें हैं। एक बुक स्टॉल यहाँ पर है, पुस्तक पर वाणी प्रकाशन का आप देखेंगे बोर्ड जो है वो वाणी प्रकाशन का लगा हुआ है। और यहाँ पर भी आप देखेंगे कि जो नॉवेल है पुरानी वो बहुत सारी हैं और अधिकांश जो आप देखेंगे कि दलित वैचारिकी से संबंधित किताबें हैं, दलित चिंतन की बातचीत है। इसके अलावा jharkhand के jharkhand और देश भर के जो क्रांतिकारी हैं उनसे संबंधित जो किताबें हैं आप देखेंगे ये जो क्रांतिकारियों के दस्तावेज नाम से है और जो पढ़ना चाहिए लोगों को। सर आप अपना नाम बता दीजिए और कुछ बताइए किताबों के बारे में।
विनोद कुमार मेरा नाम हुआ। ये मेरे पास लिटरेचर बुक है, साहित्यिक किताब है और दलित पर, आदिवासियों पर बहुत सारी किताबें हमारे प्रकाशन से छपती हैं।
लोगों की रुचि ज़्यादातर किस तरह की किताबों की ओर रहती है?
यहाँ तो दलितों पर ज़्यादा ही है और आदिवासियों पर ज़्यादा बिक रही है। jharkhand साइक्लोपीडिया हमारे चार भाग में मिलती है, वो बहुत अच्छी बिकी बिकी है हमारे यहाँ से।
सवाल है जो युवा वर्ग है ख़ास तौर पर मान लीजिए जो 16 से अगर 30 वर्ष की उम्र को ले लें, जो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स के साथ ज़्यादा है, उनमें किस तरह की किताबों की रुचि आप?
जातियों पर ज़्यादा जो है कि शोध कर रहे हैं लोग, उसी तरह की किताबें ज़्यादा खोज रहे हैं।
इस तरह की किताबें ज़्यादा खोज रहे हैं। तो कैसा रहा तीन दिन का अनुभव?
हाँ, बहुत अच्छा रहा। जी।
तो एक ये सुखद बात जो इन्होंने बताई कि किताबों के प्रति जो युवा वर्ग का है रुचि है, वो भी ऐसे विषय के बारे में जिस विषय के बारे में आमतौर पर लोग मानते हैं कि रुचि जो है वो युवा वर्ग से जुड़े पाठकों की नहीं होती है। तो बुक स्टॉल्स देखेंगे आप लगी हुई है, इधर भी जो एक किताबों का है। और आप देखिए लता मंगेशकर जिनका निधन हाल ही में हो गया, सुर साम्राज्ञी इनको कहते हैं, अपने खुद के शब्दों में लता मंगेशकर एक तरह से ये उनकी ऑटोबायोग्राफी की तरह है। लता मंगेशकर से जुड़ी ये एक इम्पॉर्टेंट किताब यहाँ पर रखी हुई है। इसके अलावा ज़्यादातर किताबें जो है ये पूरा इंग्लिश सेक्शन है और यहाँ पर कश्मीर के बारे में ए जर्नी थ्रू हिस्ट्री, कश्मीर का मसला, कश्मीर फाइल्स एक फिल्म आई है हाल ही में और इस बारे में विवाद जो बहुत ज़्यादा गहरा गया है कश्मीर की सच्चाइयों को लेकर, कश्मीर से जुड़े मिथकों को लेकर, कश्मीर से जुड़े विवादों को लेकर, तो एक किताब है और ये, ये बहुत इम्पोर्टेंट हो सकता है जो लोग कश्मीर को जानना चाहते हैं, जिनकी रुचि जगी होगी किताबों के बारे में। तो यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश की किताबों का एक समुच्चय जो है यहाँ पर पाठकों को दिखेगा, मिलेगा। थोड़ा सा हम आगे की ओर बढ़ते हैं तो यहाँ पर एक बुक स्टॉल लगा हुआ है और यहाँ पर भी ज़्यादातर इंग्लिश की किताबें हैं। सर आप यहाँ पर हैं, आ, आप नाम बता दीजिए, थोड़ा सा इधर आ जाइए आगे मेरी तरफ, आप नाम बता दीजिए।
मेरा नाम भास्कर है, मैं कलकत्ता से आया हूँ, प्राइमस बुक्स को रिप्रेजेंट करता हूँ।
आप लोग 23 मार्च से यहाँ पर शायद पहला दिन था प्रदर्शनी का, किस तरह की रुचि रही है? चूँकि ज़्यादातर किताबें इंग्लिश की दिख रही हैं, jharkhand में ज़्यादातर जो संख्या है छात्रों की वो आदिवासी छात्रों की है, तो किस तरह की किताबों के प्रति रुचि रही और किस तरह के पाठक आपको मिले और क्या रिस्पांस देखा?
देखिए, हम लोग ने पहले से ही जो यहाँ पे इनविटेशन जो था ट्राइबल रिसर्च इंस्टीट्यूट से, तो बेसिकली हम लोगों को कहा गया था ट्राइबल रिलेटेड बुक्स लाने के लिए। तो हमारी ज़्यादातर किताब रिसर्च ओरिएंटेड है और ये मेनली जो ट्राइबल्स को लेके काम करते हैं वो स्पेशली उन्हीं के लिए ज़्यादा हेल्पफुल है। तो हाँ, रिस्पॉन्स तो बहुत अच्छा रहा, काफ़ी बाहर के स्टूडेंट्स भी आए, किताब देखे भी उन्होंने, काफ़ी सारा रिकमेंडेशन भी हुआ है इंस्टीट्यूट से। As a whole is a good exhibition.
जो पाठक वर्ग आपके पास आया किताबों के लिए, उनका एज ग्रुप क्या था और किस तरह की रुचि आपने देखी? ज़्यादा संख्या किस एज ग्रुप की थी?
ये मेरे ख्याल से 25 टू 30, 35 इस एज ग्रुप के होंगे मैक्सिमम, जो रिसर्च कर रहे हैं अभी इस चीज़ को लेके, ट्राइबल्स को लेके।
ज़्यादातर
हाँ हाँ।
तो आप देखेंगे कि जैसा कि इन्होंने बताया कि जो ट्राइबल रिलेटेड रिलेटेड रिसर्च कर रहे हैं और इनको भी ये निर्देश दिया गया था कि जो ट्राइबल से जुड़ी शोध किए गए हैं उनसे जुड़ी किताबें ज़्यादातर संख्या में लाई जाएं और उसी तरह की किताबें जो हैं लाई भी गई हैं और कोलकाता से ये आए हैं और जो प्रीमिस बुक्स का वो प्रतिनिधित्व करते हैं। थोड़ा हम आगे की तरफ चलेंगे, आप देखेंगे कि यहाँ की जो ये चूँकि जनजातीय शोध संस्थान है तो जो पेंटिंग्स लगी हैं वो भी ranchi और आदिवासियों के जनजीवन उसकी शैली से जुड़ी हुई है। यहाँ पर जो किताबें हैं, हम एक ऐसे सेक्शन में आए हैं जहाँ पर बाल जो किताबें हैं वो ज़्यादा जुड़ी हैं, बच्चों से जुड़ी किताबें ज़्यादा हैं और छोटी-छोटी कहानियाँ, सुल्तान और उनकी कहानियाँ हैं, मेधावी नरेंद्र, ये शायद स्वामी विवेकानंद के बाल काल से जुड़ी कहानियों का संग्रह है। इसके अलावा बहुत ही इंटरेस्टिंग वे में जो बच्चे हैं वो जो बायोलॉजी है, जो शरीर के अंगों के बारे में एक बेसिक जो जानकारी बच्चों को वो देने की कोशिश इस किताब के ज़रिए की गई है। और यहाँ पर एक सेक्शन है बुक्स का, जहाँ पर कहानियों का की ज़्यादातर किताबें हैं। इसके अलावा जो पुराने महापुरुष हैं, जो स्वतंत्रता सेनानी हैं, आंदोलनकारी हैं, आप देखेंगे कि राम मनोहर लोहिया, जिन्हें हाल ही में प्रधानमंत्री ने जिनका जिक्र किया था कि सबसे बड़े समाजवादी के तौर पर, तो उनकी उनसे जुड़ी किताब है। इसके अलावा यहाँ पर शेर शाह सूरी, जो अफ़गान जो अफ़गान राजा जिन्हें कहा जाता है, जिनकी जो प्रशासनिक व्यवस्था है मुग़ल काल के बीच में ये हुमायूं को हराकर सुल्तान भारत के बने थे, तो इनकी भी जो कहानी है वो बनती है। आज का जो प्रशासन आप देखते हैं कहीं ना कहीं वो शेरशाह सूरी के द्वारा बनाए गए प्रशासन की झलक उसमें मिलती है। कहा जाता है कि इन्होंने जो प्रशासनिक व्यवस्था बनाई उसे बाद में मॉडिफाई अकबर ने किया और बाद में जब अंग्रेज़ों का शासन हुआ तो उन्होंने भी इसे ही जारी रखा थोड़े बहुत बदलाव के साथ। इसके अलावा महात्मा गांधी से जुड़ी एक बहुत ज़रूरी किताब है यहाँ पर, जिन पे उनके बारे में जो लोगों ने कहा है, उनके बारे में जो श्रद्धांजलियाँ दी हैं, उस बारे में इन किताबों में जिक्र किया गया है। यहाँ पर कुछ पाठक हैं जो किताबों के लिए आए हैं, हम उनसे भी बातचीत करने की कोशिश करेंगे। आप कहाँ से आए हैं?
मैं ranchi से ही हूँ।
ranchi से। आप मतलब पहले भी पुस्तक मेले में आए, क्योंकि तीन दिन से हो गया या आज आप पहले?
नहीं, आज पहली बार आया।
तो क्या आप सर्च करने आए हैं, किस स्पेसिफिक किताबों के लिए?
मैं मेनली पॉलिटिकल साइंस की किताबें खोजने के लिए आया हूँ। कुछ रिसर्च वगैरह के लिए किस तरह के वर्क्स हो चुके हैं वो मुझे देखना है। बस।
यहाँ पर कुछ और पाठक हैं जो किताबों को सर्च करने के लिए आए हैं। आप एक सेकेंड, आप student हैं, कहाँ से आए हैं?
सिमडेगा से मैं आया सर।
सिमडेगा से आप आए हैं। तो ये पुस्तक मेले की जानकारी के लिए ही जानकर ही आए या ऐसे ही ranchi आए थे तो यहाँ आ गए?
नहीं सर, मैं एक जनजातीय पुस्तक कुछ बुक लेने के लिए आया हूँ।
तो आपको कैसे जानकारी मिली थी पुस्तक मेले के बारे में?
मतलब यहाँ पे कुछ साथी लोग हैं तो उनके द्वारा मुझे जानकारी मिली थी कि मतलब वहाँ पे जनजातीय पुस्तक जो मतलब पढ़ने के लिए जो भी पुस्तक है यहाँ पे पुस्तक मेला में मिल सकती है।
तो आप रुचि के हिसाब से वो किताबें ढूंढ रहे हैं या आप कोई शोध कर रहे हैं जिसके लिए आपको किताबें?
रुचि के अनुसार ढूंढ रहा हूँ।
रुचि है जनजातीय मामले।
हाँ हाँ, जनजातीय मामले रुचि है।
तो 23 मार्च से ही पुस्तक प्रदर्शनी की शुरुआत हुई थी, आज इसका आखिरी दिन है और आपने देखा कि यहाँ पर कई तरह की किताबें हैं, चाहे वो साहित्य से जुड़ी हों, कहानियों से जुड़ी हो, दर्शन से जुड़ी हों, इतिहास से जुड़ी हों, जीवनियाँ भी हैं। इसके अलावा जनजातीय जो हैं jharkhand के अलग अलग, चाहे वो संताल हो, पहाड़ियाँ हो, हो मुंडा, उनकी संस्कृति सभ्यता से जुड़े जो शोध हुए हैं उनसे जुड़ी किताबें भी आपको यहाँ पर मिलेंगी। तो जो भी दर्शक पाठक वो दोबारा यहाँ पर आना चाहते हैं, किताबें पढ़ना चाहते हैं, वो यहाँ पर आकर किताबें जो हैं वो ख़रीद सकते हैं, पढ़ सकते हैं। और ऐसे दौर में जब डिजिटल क्रांति में अधिकांश समय लोगों का गैजेट्स में बीतने लगा है, पढ़ने में लोगों की रुचि कम हो रही है, तो ऐसे में पुस्तक प्रदर्शनियों का आयोजन बहुत अहम है कि लोगों की किताबों के प्रति रुचि बढ़े। फिलहाल हमें इजाज़त दीजिए, सहयोगी नूतन के साथ मैं Suraj, the Followup, ranchi.
Thefollowup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.